नमस्कार दोस्तों, कैसे हैं आप सभी? उम्मीद करता हूँ सभी बहुत ही ज़्यादा बढ़िया होंगे। दोस्तों आज के वीडियो में बेसिकली हम लोग जो है बात करने वाले हैं finasteride को लेकर। जी हाँ, आप में से अधिकांश लोग मुझसे ये पूछते थे कि finasteride लेने से क्या फ़ायदा होगा कि नहीं होगा, कि finasteride लेना चाहिए या नहीं लेना चाहिए, क्या finasteride लेना कंपलसरी है नहीं, वो सारी चीज़ों का मैं एक निचोड़ इस वीडियो में आपके सामने पेश करने वाला हूँ। बेसिकली जो सवाल उठता है कि finasteride अगर काम करता है तो वो किस तरीके से काम करता है, तो सबसे पहले इसके पीछे का साइंस आप लोग समझ लीजिए। हमारे बॉडी में जो आमतौर पे दो तीन कारणों से जो है ना बाल झड़ता है नॉर्मली, उसमें से ज़्यादातर कारण जो वांशिक आता है वो होता है DHT, डाईहाइड्रोटेस्टोस्टेरोन, मतलब जिसके कारण जो है ना हमारे बाल पहले धीरे धीरे पतले होते जाते हैं और धीरे धीरे फिर वो झड़ जाते हैं। मींस अगर आप हेयर साइकिल को समझते हैं तो एनाजन पीरियड का टाइम पीरियड जो करीब करीब दो से छः साल के बीच का रहता है वो और शॉर्ट हो जाता है। मींस बाल थोड़े ही बड़े होते हैं और गिर जाते हैं, तो वो मिनिएचराइजेशन पीरियड होता है जिसके कारण जो है आ, आपका बाल धीरे धीरे हर साइकिल के साथ साथ कमज़ोर होता जाएगा और वो झड़ जाएगा एक टाइम के बाद। बेसिकली DHT इस तरीके से काम करता है। अब DHT आ, करता क्या है? DHT एक्चुअल में आपके बॉडी में जो testosterone जो रहता है उससे फाइव अल्फा रिडक्टेस जो हार्मोन्स रहता है उससे जो है ना वो DHT जो है तैयार होता है। अब DHT करता क्या है? ब्लॉकेज बनाता है आपके बालों के जड़ों में। जी हाँ, ब्लॉकेज बनाने का कारण जो है वो आपके बालों में वो पोषक तत्व नरिशमेंट जो है वो पहुंच नहीं पाता, जिसके कारण जो है बालों को धीरे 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 अपना you know health जो है गंवाना पड़ता है, तो वो पतले होते जाएंगे, फिर वो झड़ जाएगा। अब finasteride क्या करता है? finasteride आपके इस DHT के जो लेवल है इसको कम करता है। मीन्स DHT जो आपके बालों को जो नुकसान पहुंचा रहा था उस चीज़ को जो है वो कम कर देगा, तो ऑफकोर्स आपके बाल जो पतले हो रहे थे वो धीरे धीरे मोटे होना चालू हो जाएगा। जो ये बी उन्नीस बीस साल की उम्र में खास करके जो है ना DHT का बहुत ज़्यादा इफेक्ट होता है, सबसे ज़्यादा, क्योंकि पच्चीस छब्बीस तक तो आप हो सकता है काफ़ी, अगर DHT के कारण झड़ा तो तब तक हो सकता है आपके बाल काफ़ी हद तक झड़ चुके होंगे। ठीक है, तो finasteride इस तरीके से काम करता है। अब इसके क्या साइड इफेक्ट हैं कि नहीं? बिल्कुल साइड इफेक्ट है, बट ये बहुत रेयरली यूज़ होता है, मतलब साइड इफेक्ट होता है इसका, ठीक है ना। डॉक्टर्स ने भी इसको एफडीए अप्रूव किया हुआ है पूरी तरीके से। और इसी के साथ साथ finasteride से ही, ही मिलता जुलता एक होता है ड्यूटास्टेराइड, जो कि इससे ज़्यादा इफेक्टिव है, पर उस पर थोड़े साइड इफेक्ट्स होते हैं, लेकिन डॉक्टर्स जो है इसको भी प्रिस्क्राइब करते हैं अपने प्रिकॉशन लेकर, पूरी तरीके से प्रिकॉशन लेकर, ठीक है। अब इसके जो साइड इफेक्ट्स होते हैं ना वो रिवर्सिबल है। मीन्स अगर आपको लगता है कुछ प्रॉब्लम्स आ रहा है, सेक्सुअल साइड इफेक्ट्स या कुछ भी साइड इफेक्ट्स, आमतौर पर ज़्यादातर इसके जो सेक्सुअल साइड इफेक्ट्स की जो कंप्लेंट्स आती हैं वो उसमें से नाइन्टी परसेंट जो कंप्लेंट्स है ना वो मनोवैज्ञानिक होती है। मनोवैज्ञानिक मतलब लोग लेने के बाद उनको लगता है कि भाई उनके बॉडी में जो है ना इम्पोर्टेंसी आ गई या कुछ प्रॉब्लम आ गया, तो ये जब सोचना शुरू कर देते हैं तो ये आ, आ ही जाता है, ठीक है। तो अभी तक finasteride काफ़ी हद तक जो है ना हेयर लॉस को लेकर बहुत ही इफेक्टिव मेडिसिन है। finasteride और मिनॉक्सिडिल दोनों ही, मिनॉक्सिडिल पर कभी और बात करेंगे, finasteride के ऊपर बेसिकली हम बात कर लेते हैं। अब role of finasteride in hair transplantation, इस पर बात कर लेते हैं।
जब आप हेयर ट्रांसप्लांटेशन करते हैं तो मैंने आप लोगों को पहले ही बोला हुआ है कि आपके जो ये डोनर एरिया के जो बाल होते हैं ना, वो DHT रेजिस्टेंट होते हैं, ठीक है ना। मीन्स ऐसा माना जाता है कि यहाँ पर अगर DHT का इफेक्ट हो रहा है तो उसके ऊपर के अपने रेसिपेंट एरिया में उन बालों के कंपैरिजन में आपके डोनर एरिया के बालों का जो DHT का इफेक्ट होगा वो बहुत कम होगा, मीन्स बहुत कम मात्रा में। अगर आपके बाल DHT के कारण झड़े हैं तो ये मान के चलिए कि अब DHT के कारण क्यों, कैसे पता करें कि DHT के कारण झड़े हैं कि नहीं झड़े, इसके ऊपर एक अलग वीडियो बनाऊंगा। लेकिन अगर आपके बाल जो है DHT के कारण झड़े हैं तो ये मान के चलिए कि आपके रेसिपेंट एरिया में, जैसे कि मेरा जो है DHT के कारण ही झड़ा है, तो रेसिपेंट एरिया में जो है ना DHT के जो है टिश्यूज़ मौजूद हैं और वो आपके ट्रांसप्लांटेड हेयर्स को अफेक्ट करेगा ही। इसीलिए शुरू के जो छः महीने होते हैं हेयर ट्रांसप्लांटेशन में, उस टाइम पे finasteride लेना काफ़ी अच्छा माना जाता है और 99% डॉक्टर्स जो है finasteride को प्रिस्क्राइब करते हैं और इस लेवल पर सर्जरीज हो रही हैं और करीब करीब सभी ले रहे हैं। मैं एक अपवाद हूँ, मैंने नहीं लिया था finasteride क्योंकि मैं उन्हीं कैटेगरीज में हूँ जहाँ पर मुझे फिट नहीं लग रहा था। लेकिन जब मैंने इस पर स्टडी किया तो मैं ये समझ रहा हूँ कि शुरुआत के दिनों में finasteride लेने से ये हो जाता है कि वो जो आपका रेसिपेंट एरिया ना, वहाँ पे एक बहुत अच्छा एनवायरनमेंट तैयार होता है जो कि DHT रेजिस्टेंट होता है। मीन्स आपके ट्रांसप्लांटेड हेयर्स जो आपको लगाए गए हैं ना, वहाँ पर भी जो है ना DHT का इफेक्ट होता रहता है, तो वो कहीं ना कहीं आपके हेयर ग्रोथ को अफेक्ट कर सकता है। ऐसा मेरे को तो अभी हुआ नहीं ऐसा, लेकिन चांसेस हैं। इसीलिए अगर आप जब finasteride लेते हो हेयर ट्रांसप्लांटेशन के बाद, तो वो एरिया जो है ना आपके रेसिपेंट एरिया, वहाँ पे बहुत अच्छा जो है ना एनवायरनमेंट तैयार हो जाता है, DHT रेजिस्टेंट एनवायरनमेंट तैयार होता है, जिसके कारण आपके ट्रांसप्लांटेड हेयर्स को बहुत अच्छा एनवायरनमेंट मिलता है ग्रोथ होने के लिए। इसीलिए शुरू के जो छः महीने होते हैं, सारे के सारे डॉक्टर्स ही मैं बोलूँगा कि finasteride प्रिस्क्राइब ज़रूर करते हैं। मैं ऐसे भी डॉक्टर्स को जानता हूँ पहले नहीं करते थे, लेकिन इस चीज़ के बाद से वो भी करना चालू कर दिए हैं। और इवन मैं भी ये सोचता हूँ कि फ्यूचर में हो सकता है कि मैं finasteride लूँ। लॉन्ग टर्म यूज़ में finasteride के ऐसे कुछ साइड इफेक्ट नहीं मिले, लेकिन मैं एक जन को जानता हूँ दस साल से वो दस या आठ साल से finasteride ले रहे हैं और वो उनको वो साइकोलॉजिकल लगता है, उनको नींद की कमी लगती है, ये सारे प्रॉब्लम्स उनको लग रहे हैं। ठीक है, अब ये जांच का विषय है कि भाई उनको सचमुच में ऐसा लग रहा है कि नहीं। उनसे मैंने बात किया था तो आ, उनका कहना यही था। अब ये एक आध लोगों का ही आया हुआ है, मैं मान के चलता हूँ ठीक है उनको ये साइड इफेक्ट हुआ है, बट ये सारे साइड इफेक्ट जो हैं अगर आप बंद कर दोगे दवा लेना वापस नॉर्मलाइज हो जाता है। अब यहीं से शुरू होता है बात कि हेयर ट्रांसप्लांटेशन परमानेंट है या नहीं। मैंने आपको ये पेजेस पहले भी समझाई, फिर भी समझा देता हूँ। DHT रेजिस्टेंस, रेजिस्टेंट का मतलब होता है कि कम मात्रा में DHT का प्रभाव होगा। DHT प्रूफ नहीं है। मैंने इसको घड़ी के एक एग्जांपल देके आप लोगों को बताया था कि डी वाटर प्रूफ जो घड़ी होता है वो समुद्र के गहराई में भी चले जाओगे तो उसके अंदर पानी नहीं जाएगा, लेकिन वाटर रेजिस्टेंट, रेजिस्टेंट जो घड़ी होती है उसको पहन के आप नहाओगे धोगे तो उसमें पानी नहीं जाएगा, लेकिन थोड़ी गहराई में जाओगे तो पानी उसमें चला जाएगा। यही सेम केस है DHT रेजिस्टेंस के साथ। मीन्स लॉन्ग टर्म में हो सकता है आपके बाल जो है ट्रांसप्लांटेड हेयर्स पतले हों या झड़ जाएं या आपका हेयर ट्रांसप्लांट आगे जाके फेल हो जाए, सहवाग, वीरेंद्र सहवाग के हेयर ट्रांसप्लांटेशन कई सारे लोग जो है बोलते हैं फेलियर है, बट ये फेलियर नहीं है, बहुत सक्सेसफुल हेयर ट्रांसप्लांट हुआ था। लॉन्ग टाइम में इनके बाल जो है पतले होकर गिर गए, ठीक है ना। मे बी उन्होंने मेडिकेशंस नहीं लिया होगा बाद में, जो भी what ever be the reason. तो ये साइंस है DHT और finasteride के बीच में। और अगर आपके बाल जो है DHT के कारण मैंने झड़ा झड़े हैं तो finasteride आ लेना आपके लिए बहुत बेनिफिशियल है, बहुत कारगर होगा। अगर आपके बाल पॉल्यूशन के कारण झड़े हैं या किसी और कारण से झड़े हैं, ठीक है, स्ट्रेस के कारण झड़े हैं, तो मे बी finasteride के बिना भी आपका हेयर ट्रांसप्लांट काफ़ी लंबा चल सकता है। लेकिन DHT के कारण अगर झड़े हैं तो आपके लिए you know finasteride बहुत ही इंपॉर्टेंट एक मेडिसिन है। अब आप में से हो सकता है कई सारे लोग finasteride लेते होंगे, ठीक है ना, लेकिन कुछ ऐसे लोग होंगे जो मेरे जैसे होंगे जो finasteride नहीं लेते। तो क्या मैं आप लोगों को ये फोर्स कर रहा हूँ या प्रोत्साहित कर रहा हूँ या मोटिवेट कर रहा हूँ finasteride लेने के लिए? नहीं, मैं आपको ये आपको सिर्फ साइंस बता रहा हूँ कि ये इस तरीके से ही काम करता है। आप खुद अपना लॉजिक यूज़ कीजिए कि DHT के अगर आपके DHT के कारण बाल झड़े हुए हैं तो रेसिपेंट एरिया में उसके टिश्यूज़ मौजूद हैं और वो आपके ट्रांसप्लांटेड एरियाज को जो है you know affect करता रहेगा। मीन्स पहले अगर दो साल में आपके रेसिपेंट एरिया के बाल झड़े हैं तो ये हो सकता है आपके दस पंद्रह साल में झड़ा है बाल, लेकिन आए ना आज नहीं तो कल वो DHT अफेक्ट करके थोड़ा थोड़ा इफेक्ट करके आज नहीं तो कल वो बालों को पतला कर देगा या झड़ाएगा। DHT के कारण अगर आपके बाल झड़े हैं तो DHT के जितने भी हेयर लॉस के पेशेंट्स हैं उनके लिए ये अच्छी खबर ले लो, बुरी खबर ले लो। अच्छी खबर में ये मान के चलो कि भाई गंजेपन अगर आप यंग एज में हो यार तो आप हेयर ट्रांसप्लांट करा भी लेते हो, दस पंद्रह साल बाद भी अगर झड़ जाए, किसी के जल्दी भी झड़ सकते हो सकता है, लेकिन अगर जल्दी भी you know इतने बाद भी झड़ जाए तो भी सही है hair transplantation, I think so. और finasteride जो है बहुत सारे लोग ले रहे हैं, कोई प्रॉब्लम की बात नहीं है। डॉक्टर्स पूरी तरीके से इसको जो है बोलते हैं पूरी तरीके से हेल्दी है, कुछ प्रॉब्लम की बात नहीं है। और अगर आपको ऐसा लगता है तो आप छोड़ सकते हैं या इंटरमीडिएट भी ले सकते हैं, और या फिर नेचुरल DHT ब्लॉकर्स आते हैं उनको भी आप ले सकते हैं, ये आपके ऊपर है पूरी तरीके से। लेकिन राहत की बात यह है कि जिनके जो है पॉल्यूशन के कारण, स्ट्रेस लेवल के कारण झड़े हुए हैं, उनको शायद finasteride के बिना भी उनका हेयर ट्रांसप्लांटेशन का रिजल्ट काफ़ी लंबे समय तक चल सकता है। ऑफकोर्स स्ट्रेस लेवल को मेंटेन, जिसका स्ट्रेस के कारण झड़ा है उसको अपने मेडिकेशन पे काम, मतलब यू नो मेडिटेशन पे काम करना पड़ेगा। मीन्स स्ट्रेस लेवल को मैनेजमेंट करने आना चाहिए उसको, ठीक है। पॉल्यूशन के कारण झड़े हैं तो वही पॉल्यूशन के कारण अगर आपके आ, किस कई लोग ऐसे हैं जिनके पापा दादा किसी के बाल नहीं झड़े पर बंदे के झड़ गए क्योंकि पॉल्यूशन के कारण, you know जो माहौल है, तो उसके लिए तो भाई कहा नहीं जा सकता, क्योंकि अगर आपके रियल बाल झड़ चुके हैं तो इवन लॉन्ग टर्म में हो सकता है पॉल्यूशन तो बढ़ना ही है, कम तो कुछ भी नहीं होने वाला है। गाड़ियाँ बढ़नी है, पॉपुलेशन बढ़ना है, सब कुछ बढ़ना है, पॉल्यूशन तो बढ़ना ही बढ़ना है, पेड़ कम होते ही जा रहे हैं, तो इसका कुछ कहा नहीं जा सकता। लेकिन ओवरऑल एक मैं अगर कंक्लूजन बताऊँ तो हेयर ट्रांसप्लांटेशन एक लॉन्ग लास्टिंग सॉल्यूशन है, और अगर आप DHT के कारण हेयर लॉस हुआ है तो finasteride एक बहुत इंपॉर्टेंट रोल प्ले करता है आपके हेयर लॉस को कंट्रोल करने के लिए। उम्मीद करता हूँ वीडियो अच्छा लगा हुआ, लगा है अच्छा तो लाइक कर दो, और आ, हमारे चैनल पर नए हो तो सब्सक्राइब कर लो, ठीक है। मिलते हैं एक और नए वीडियो में, तब तक के लिए बाय, टेक केयर, अपना ख्याल जरूर रखिएगा। ये देखो मेरा रिजल्ट है, एक नंबर का रिजल्ट है, शानदार रिजल्ट, पर्सनालिटी पूरी चेंज हो गई है भाई। अगर आप लोग भी हेयर ट्रांसप्लांट कराना चाहते हो और कुछ भी इन्फॉर्मेशन चाहते हो तो मुझे इस नंबर पे व्हाट्सअप करो, जितना भी हेल्प कर सकता हूँ मैं ज़रूर करूँगा। आप लोग बिल्कुल भी, ये नया लेंस लिया मैंने, और ये फोकस का है, ओके, बिल्कुल भी चिंता मत करो, ठीक है, तुम्हारा भाई है, ओके, बाय बाय, टेक केयर, अपना ख्याल रखना।